Hello, good morning and welcome back to our channel. तो फ्रेंड्स अभी यहाँ पे हो रहा है साढ़े दस बज चुके हैं और यहाँ पे मेरा ना खाना भी लमसम बन गया, अभी पूरी तरह से नहीं बना है। तो आज क्या है, आज दिन कौन सा है? फ्राइडे। फ्राइडे का दिन है और बच्चे स्कूल चले गए हैं और ये नहीं गए हैं आज अभी तक अपने ऑफिस, क्योंकि जाना है इनको लेकिन अभी तक नहीं गए हैं। थोड़ा सा काम है वो करवा के ये तब जाएंगे और मतलब जाएंगे और फिर अपना काम निपटा के फिर वापस आ जाएंगे। तो आज हम लोग देखिए करने जा रहे हैं क्या कि ये जो रूम है ये खाली करने जा रहे हैं और हम लोग अब यहाँ से कहाँ जाएंगे हम लोग, तो अभी पूरा ये सब सामान हटाएंगे और सब मतलब बाहर रखेंगे, पैक करेंगे। तो सबसे पहले ये पूरा जो हॉल है ना, जितना भी सामान आपको यहाँ पे दिख रहा है ये सब खाली करने जा रहे हैं हम। और ये इतने प्यार से सब कुछ सजा के रखा है और अब एक एक करके सब ना अपने ही हाथ से बिगाड़ना पड़ेगा। देखिए ये पूरा, तो चलिए हटा लेते हैं पूरा सामान यहाँ से। और देखिए बता दें आपको पहले ही कि यहाँ पे देखिए फर्श अच्छी नहीं लगती ना ऐसे देखने में, प्लेन प्लेन। तो आज कराने जा रही थी यहाँ पे मैं फ्लोर मैटिंग, क्योंकि बहुत दिन से मेरा मन था कि मेरे घर में भी फ्लोर मैटिंग हो जाए, क्योंकि ऐसे प्लेन फर्श है ना तो देखने में अच्छा नहीं लगता है। और ये सपना मेरा आज से नहीं, ये सपना मेरा ना करीब करीब आठ साल से ज़्यादा हो गया होगा तब से है मेरा कि मेरे घर में भी लगे। पहले टाइल्स लगवाने की, पत्थर लगवाने की बात हो रही थी, लेकिन फिर हमने कहा कि नहीं वो लग जाता है तो फिर वही का वही लगा रहता है। और फ्लोर मैटिंग क्या है कि जब मन चाहे तो उसको बदल लो, ज़्यादा मतलब कम खर्चे में घर भी अच्छा हो जाता है और आप जब चाहो तो उसको बदलते भी रह सकते हो। और टाइल्स पत्थर लग जाने के बाद फिर लगता है कॉस्टली है, इसमें इतना खर्चा आया है तो इसी को रहने दो। तो इसी पर्पज़ से मैं करवाऊंगी यहाँ पे फ्लोर मैटिंग और दिखाते हैं आपको यहाँ के लिए फ्लोर मैटिंग, फ्लोर मैट कौन सी लेके आए हैं। तो देखिए यहाँ हॉल में करवाने के लिए ये वाली फ्लोर मैटिंग ली है और अभी तो आपको नहीं समझ में आ रही होगी, लेकिन लगने के बाद मुझे भी अच्छे समझ में आएगा। अभी तो फ़िलहाल ये अच्छी लग रही है, ग्रे और हल्का सा वाइट में है और अभी उतनी अच्छी नहीं लग रही है, लेकिन इसको जब पूरा बिछ जाएगा ना तब देखेंगे इसका लुक कैसा आ रहा है। चलिए अब सबसे पहले करते हैं इस रूम को खाली।
तो यहाँ पे मैंने एक एक सामान को निकालना स्टार्ट कर दिया है और जो मैंने ना ज़्यादातर अपने हैंडमेड बनाया, जिसे मैं बाउल लेकर के गई हूँ, तो ये मैंने हैंडमेड बनाया है। तो मुझे लगता है ना जो मैंने हैंडमेड बनाया है वो काफ़ी समय तक मेरे घर में चले, क्योंकि जो चीज़ अपने हाथ से बनी होती है ना उसको जब तक हम अपनी आंखों के सामने देखते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पे मैं अकेले नहीं कर रही हूँ, जो मेरे उठाने लायक सामान है वो मैं उठा रही हूँ। देखिए ये पॉट भी मैंने अभी हैंडमेड रिसेंटली बनाया है और बाकी जो बड़े-बड़े सामान है ना वो सब निकालने में मेरे हस्बैंड भी मेरा साथ दे रहे हैं।
और बहुत से लोग बोलते हैं ना कि मतलब ये इनके हस्बैंड जो है तो साथ में करते हैं, मना क्यों नहीं करते? तो भाई क्यों मना करें, किस लिए मना करें? ऐसी कौन सी मैं इसमें ख़राब काम कर रही हूँ कि उनको मुझे मना करना चाहिए? अपने घर के अंदर रह के जो एक हाउसवाइफ का काम होता है ना, मैं वही कर रही हूँ। बस हाँ, ये ज़रूर है कि मेरे पास इतना टाइम नहीं रहता कि मैं बाहर निकल के अपने गेट के अगल-बगल पड़ोस को झाँकूँ और इसके पास बैठूँ, उसके पास बैठूँ, इसकी बुराई उससे करूँ, उसकी बुराई खुद सुनूँ ना, इतना मेरे पास फालतू का टाइम नहीं रहता है। और आज का भाई जो समय चल रहा है ना, उसमें सबसे ज़्यादा कमी जो है ना तो समय की ही है। तो मैं अपने समय का ना सही से सदुपयोग करने की पूरी पूरी कोशिश करती हूँ, बट लोगों को इससे भी प्रॉब्लम है। उनका मानना है कि मैं भी घर से बाहर निकलूँ, आस-पास पड़ोस में बैठूँ, इधर की बुराई उधर करूँ, तो मेरे पास भाई इतना समय नहीं है। और सच बताऊँ आपको, जिस समय मैं ये काम कर रही थी ना, जिस समय मैं अपना रूम खाली कर रही थी, तो एक तरफ तो बहुत ज़्यादा मतलब दुख भी हो रहा था, क्योंकि पूरा एक एक चीज़ मैंने अपने हाथों से सजाया हुआ है। मेरे पति की कमाई से ये घर बना है, उनकी मेहनत खून पसीने की कमाई से और मेरी मेहनत से ये घर सजा है। तो एक तरफ तो इस चीज़ को करने में बड़ा दुख हो रहा था कि सब कुछ हटाना पड़ रहा था, लेकिन एक तरफ ना बहुत ज़्यादा खुशी भी थी कि आज जो मेरी फ़र्श है वो थोड़ी सी और सुंदर हो जाएगी। और हाँ, एक बात बताऊँ आपको, जब मैं ये फ़र्श मेरी जब बनने जा रही थी ना, मतलब इस पर मैटिंग होने जा रही थी, तो मुझे किसी के कहे हुए कुछ पल याद आ गए, वो आज मैं आपको बताती हूँ। फ्रेंड्स, जब मैं शादी होके आई थी ना, तो बस पंद्रहवां दिन था या सोलहवां दिन था, मुझे अच्छे से याद है। तो मैंने क्या किया था कि मैंने अपने हस्बैंड के कपड़े धोए थे और आप जानते हो कि न, जो नई लड़कियाँ शादी होके आती हैं ना, तो उनको काम करने का इतना एक्सपीरियंस नहीं होता। ये सिर्फ मैं अपनी बात नहीं कर रही हूँ, दुनिया की हर लड़की की बात कर रही हूँ। अब वो उनकी बात अलग है जो पूरा घर संभाल रही हो पहले से, तो उनकी बात अलग होती है। बट हम जैसे जो अपने माँ बाप के साय में पल के आते हैं ना, तो वो उनको थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है काम करने में, क्योंकि आदत नहीं होती है। और उसके बाद मैंने क्या किया, मैंने कपड़े धो के मैं ऊपर छत पे लेके जाती थी फैलाने के लिए, तो मेरे हाथ से थोड़ा सा बाल्टी जो है ना छूट गया जीने के ऊपर। तो वहाँ पे इनकी मम्मी चिल्ला के बोलती हैं कि कभी देखा ही नहीं है टाइल्स पत्थर वाला घर, तो क्या करेगी, और देखना कभी इसको अपना घर नहीं मिलेगा। देखिए, मेरी सास ने, इनकी मम्मी ने मुझे बद्दुआ दी, लेकिन वो बद्दुआ मुझे नहीं दी, अपने बेटे को दी, क्योंकि भाई देखिए बनाना काम इनका है, कमाएंगे ये तो ही हमारा घर बनेगा ना। तो देखिए होता क्या है, जब हम किसी के साथ कभी कुछ गलत नहीं करते ना, तो सामने वाले की दी हुई बद्दुआ भी भगवान की नज़रों से हमें ना वो बद्दुआ दुआ बन के लगती है। तो मैं तो अपनी सास का शुक्रिया करती हूँ कि उन्होंने मुझे वो बद्दुआ दी, लेकिन भगवान ने मुझे उसको पलट के दुआ बना दिया और मेरा घर इतना सुंदर सा बन गया और बहुत ही जल्दी बन गया। इसके लिए तो मैं अपनी सास का ही शुक्रिया करूँगी कि शायद वो ये शब्द ना बोलती, वो मुझे ना चुभते, तो वो इनको भी ना चुभते और हमारा घर इतनी जल्दी ना बनता।
तो बस यही सब कुछ चीज़ें हैं और मुझे बड़ा अच्छा लगता है जब आज मैं अपने घर को देखती हूँ। तो कहीं ना कहीं मुझे अपने सास का ध्यान एक बार तो आ ही जाता है और आना भी चाहिए। तो बस देखिए यही सब कुछ पारिवारिक जीवन में लगा रहता है। यहाँ देखिए फ़िलहाल हमारा जो काम था ना वो पूरा हो चुका है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हॉल में और डाइनिंग एरिया में मेरी जो मैटिंग थी हो चुकी है, गली में थोड़ी सी बच गई है क्योंकि टाइम ख़त्म हो गया था और किचन का काम तो वैसे भी कल होगा और ये वाला भी काम कल ही होगा। बाकी देखिए सामान सारा मेरा बिखरा पड़ा है, थोड़ा सामान अंदर और थोड़ा सा सामान बाहर पड़ा हुआ है। तो ये सारा काम अब मैं कल करूँगी क्योंकि टाइम काफ़ी हो गया है।
इतना काम आज हो गया है और बाकी जो बचा हुआ काम है वो कल होगा क्योंकि टाइम हो गया था यहाँ पे साढ़े छः बजे का और भैया भी थोड़ा दूर से आए थे तो उनको भी जाना था तो इसलिए बंद कर दिया है। और अब अभी भी समेटने का काम अभी नहीं करूँगी, कल करूँगी, तो उसको नेक्स्ट ब्लॉग में मैं कवर करूँगी। तो इस वाले ब्लॉग को देखने के बाद आप लोग नेक्स्ट ब्लॉग को भी ज़रूर देखिएगा। और अभी जो है तो मुझे बनाना है खाना, तो इस वजह से नहीं कर पाऊँगी और ये भी मना कर रहे हैं क्योंकि अभी और भी मैट आनी है, इस बेडरूम के लिए आनी है, पीछे वाले रूम के लिए आनी है। जबकि पीछे वाले रूम में ना पत्थर लगे हुए हैं, लेकिन फिर भी बिट्टू का मन है कि इस ऊपर भी आप मैटिंग करा दो, तो वहाँ पे भी मैटिंग कराई जाएगी। और ये वाला कमरा आप देखो कितना ज़्यादा फैला है, ये देखिए पूरा सब मेरा हेयर स्टाइल वाला ना जो ये कबर्ड है, ये हेयर स्टाइल का पूरा इसमें सामान रहता है, तो ये पूरा वहाँ से उठ के यहाँ आ गया। और इस अभी कुछ नहीं सेटिंग करेंगे, अब सब कुछ कल करेंगे। तो बने रहिएगा ब्लॉग में कंटिन्यू, इसको देखने के बाद नेक्स्ट ब्लॉग को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए इस वाले ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं। पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना। मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में, bye bye, thanks for watching.